सूरजपूर कलेक्टर को आखिरकार हटा दिया क्या है इसके साथ ही कॉंग्रस को एक बार फिर से हमले का मौका मिल चुका है बैज ने ये गिना दिया कि बलादा बाजार, कवर्धा और सूरजपूर कांट के बाद इन जिलों के कलेक्टर और एस्पी नब गए उनके तबादले कर दिये गए क्या ये लॉइन ओर्डर की नाकामी नहीं है कॉंग्रस के सवाल का जवाब बीजेपी सरकार को तो देना होगा क्योंकि शायद यही सवाल जनता के मन में भी कही न कहीं हो पहले बलादा बाजार, फिर कवर्धा और अब सूरजपूर जहां जहां उपद्रव हुआ, हिंसा हुए, पुलिस और प्रशासन कट घरे में ख़़ा दिखा उन जिलों के कलेक्टर और एसपी पर गाज भी गिरी उनका तबादला कर दिया गया लेकिन अब प्रशासनी एक फिर बदल को लेकर कॉंग्रिस ने भारतिय जिंता पार्टी की सरकार पर सवाल उठाए हैं PCC चीफ दीपक बैज ने दस महीने के भीतर बलादा बाजार, कवर्धा और सूरजपूर के मामले का जिक्र करते हुए कहा इन तीन जिलों के कलेक्टर और SP हटाए जाने से ये साफ हो जाता है कि प्रशासन इन मामलों का हैंडल करने में कितनी लाचार थी दीपक बैज ने ये भी कह दिया कि कलेक्टर SP पर कारवाई करने की जगह है ग्री मंत्री का तबादला कर देना चाहिए और ऐसा करने से अपराद भी रुख जाएंगे कॉंग्रेस ने वार किया तो BJP ने जवाब देती हुए कहा यही विश्णुदेव साय सरकार का सुशासन है जहां लापरवाही करने वालों को बक्षा नहीं जाता दस मैने में पूरी अपराद गड़ बना दिया 36 गड़ को और प्रसासन की सबसे बड़ा अक्षमता का उधारन है अगर इनको बदलने के अलावा जगा में अगर ग्री मंत्री को बदल देते मैं समझता हूँ साय अपराद रुख जाए प्रदेश में अपराद की घटनाओ को लेकर कॉंग्रिस लगातार सवाल उठाती आई है और इसी बीज तीन बड़ी घटनाओ में तीन जिलों के कलेक्टर और एसपी को बदलने को लेकर कॉंग्रिस भले ही सरकार पर तीखा हमला बोल रही हो लेकिन बीजेपी सरकार ने ये एक्शन लेकर एक बड़ा संदेश ये भी दिया है कि प्रशासनिक कसावट को लेकर वो बड़े फैसले लेने में पीछे नहीं हज़ेगी इदर कॉंग्रिस लॉए और और को लेकर लगातार सवाल उठा रही है और बीजेपी को खेर रही है सवराप सिंग परिहार आई बीचिटनिफूर रायपोर